नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel I S P S academy में और हिस्ट्री के क्लास में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। तो हम लोग जो जहाँ से पिछला वीडियो एंड किया था तो उसी का नेक्स्ट पार्ट मैं लेके आया हूँ, जो कि आज हम स्टार्ट करेंगे भारत का विभाजन एवं स्वतंत्रता। जो भारत का विभाजन हुआ था उसके बाद में जो स्वतंत्रता हुई थी, स्वतंत्रता मिली थी हमारे देश को, तो उससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन बने हुए हैं तो अभी तक तो उनको हम एक रिवीजन के तौर पर देख लेते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। पहला क्वेश्चन देखते हैं कि जब भारत को स्वतंत्रता जब प्राप्त हुई थी तो उस समय यूके यानी कि ब्रिटेन में जिस पार्टी की सत्ता थी, तो कौन सी पार्टी थी जो जिस पार्टी का वहाँ पर प्रधानमंत्री था, तो वो कौन सी पार्टी थी? वहाँ पर थी लेबर पार्टी। भारत के स्वतंत्र होते समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? तो क्लीमेंट एटली जो थे वहाँ के प्रधानमंत्री थे। किस पार्टी से जुड़े थे? लेबर पार्टी से। ब्रिटिश सरकार के द्वारा जून 1948 तक भारत छोड़ने की घोषणा की थी। तो ये देखिए, जो ब्रिटिश सरकार थी उसने घोषणा की थी कि वो भारत को छोड़ देंगे। कब तक? जून 1948 तक भारत को छोड़ देंगे। तो ये घोषणा कब की थी उन्होंने? ये की थी फरवरी 1947 में ये घोषणा कर दी थी। लॉर्ड माउंटबेटन वायसराय के रूप में भारत आए थे। तो देखते हैं कि क्यों आए थे। यथासंभव भारत को जो है संयुक्त रखने, भारत को विभाजित न करने की जो है एक विशेष हिदायत के साथ में इनको भेजा गया था। भारतीय स्वतंत्रता का आधार बनी थी तो जो माउंटबेटन योजना है जो कि माउंटबेटन के द्वारा बनाई गई थी, तो उसी आधार पर जो है स्वतंत्रता मिली थी। माउंटबेटन योजना का आधार बनी तो क्या बनी? देश के विभाजन की और सत्ता के सत्ता के हस्तांतरण की जो है ये आधार बनी थी ये योजना। कौन सी? माउंटबेटन योजना। भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम the Indian Independence Act British संसद के द्वारा पारित किया गया था। तो, तो कब पारित हुआ था? जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में ये एक्ट पारित किया गया था। भारत के विभाजन के संबंधित विभाजन से संबंधित माउंटबेटन योजना की सरकारी तौर पर घोषणा हुई थी। तो सरकारी तौर पर यह घोषणा कब हुई थी? तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस की डेट को हुई थी। कथन दे रखा है कि अंग्रेजों ने भारत को उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्रता प्रदान कर दी थी। इसका रीज़न क्या था कि अंग्रेज द्वितीय विश्व युद्ध में निर्बल हो चुके, तो दोनों ही चीज़ें सही हैं और व्याख्या भी सही दे रहा है। आगे बढ़ते हैं कि कथन दिया हुआ है कि स्वतंत्र भारत में ब्रिटेन की प्रभुता बनी रही, तो गलत है। स्वतंत्र होने का मतलब ही था कि ब्रिटेन की प्रभुता समाप्त हो गई थी और स्वतंत्र भारत के गवर्नर जनरल की नियुक्ति ब्रिटेन के प्रभुता संपन्न शासक ने की थी। हाँ, ये सही है कि जो पहले जो हमारे <clears throat> वो सी राजगोपालाचारी जो थे गवर्नर बने थे, तो उनकी नियुक्ति ब्रिटेन की संसद के द्वारा की गई थी। तो इस तरीके से ये कथन आपका सही हो जाता है। देखिए अभी हमारा हिस्ट्री का जो लेक्चर चल रहा है, इसी तरीके से मैंने आपको एनवायरनमेंट भी पढ़ाई है। तो अगर आप लोगों को एनवायरनमेंट पढ़नी है तो आप हमारी प्लेलिस्ट में जाके वहाँ से एनवायरनमेंट पूरी मैंने कवर करवा के रखी है। लगभग दस वीडियो के अंदर मैंने पूरी एनवायरनमेंट आपको कवर करवा दी। और और ये हिस्ट्री के भी हम लोग एंड पे पहुँच गए हैं, भारत का विभाजन। इसके बाद में एक मिसलेनियस का टॉपिक और बचेगा, तो उसके बाद में आप लोग कमेंट करिए कि अगला जो है सब्जेक्ट कौन सा आप लोग पढ़ना चाहेंगे, तो कमेंट में आप बताएंगे तो वो मैं स्टार्ट कर दूंगा पढ़ाना। तो चलिए आगे बढ़ते हैं कि भारतीय स्वाधीनता विधेयक को राजकीय स्वीकृति प्राप्त हुई थी, तो कब प्राप्त हुई थी? 18 जुलाई 1947 को। भारत विभाजन का बाल्कन प्लान उपज था, तो ये बाल्कन प्लान किसकी उपज था? ये माउंटबेटन के मस्तिष्क की जो है उपज था। वर्ष 1947 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस देश के विभाजन के लिए मुख्य रूप से इसलिए सहमत हुई, तो जो कांग्रेस किस लिए सहमत हुई थी? क्योंकि वे बड़े पैमाने पर संभावित जो सांप्रदायिक दंगे हैं उनको बचाना चाहते थे। कथन दे रखा है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने माउंटबेटन योजना स्वीकार कर ली। हाँ बिल्कुल सही है। वह द्विराष्ट्र सिद्धांत को मानती थी नहीं, वो द्विराष्ट्र सिद्धांत को नहीं मानती थी, लेकिन वो उसको जो है जो सांप्रदायिक दंगे होने थे तो उनको रोकने के लिए जो है उसने ये योजना स्वीकार की थी। भारत के विभाजन के विकल्प के रूप में गांधी जी ने माउंटबेटन को सुझाया था कि वे जिन्ना को सरकार बनाने के लिए आमंत्रित करें। तो गांधी जी ने उनको सुझाव दिया था किसको? माउंटबेटन को, कि वो अगर जिन्ना को सरकार बनाने के लिए आमंत्रित करेंगे तो कहीं ना कहीं जो आपसी सहमति है बन जाएगी। रेड क्लिफ समिति नियुक्त की गई थी, तो रेड क्लिफ समिति किससे संबंधित है? ये जो भारत और पाकिस्तान के बीच में जो सीमा का निर्धारण हुआ था तो उससे संबंधित है। भारत विभाजन के संदर्भ में 1947 में नियुक्त सीमा आयोग की अध्यक्षता किसने की थी? तो ये रेड क्लिफ ने की थी। और भारत के विभाजन को टालने का अंतिम अवसर समाप्त हो गया था। जो कैबिनेट मिशन आया था उसको अस्वीकार करने के बाद में सारी जो है संभावनाएं समाप्त हो गई थी भारत के विभाजन को टालने को लेकर। 15 जून 1947 को कांग्रेस के दिल्ली अधिवेशन, जो दिल्ली में अधिवेशन हुआ था, में भारत के विभाजन का प्रस्ताव स्वीकार हुआ। और इस अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो ये की थी आचार्य जे बी कृपलानी जी ने की थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नई दिल्ली में वर्ष 1947 में आयोजित अखिल भारतीय कांग्रेस समिति की बैठक में गोविंद वल्लभ पंत, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी और जे बी कृपलानी जी, अबुल कलाम आज़ाद जी में से विभाजन के प्रस्ताव का समर्थन किया। आ, समर्थन किसने किया था तो पूछा गया था, तो ये समर्थन किया था अबुल कलाम आज़ाद जी ने। वर्ष 1947 के कांग्रेस कमेटी की बैठक के द्वारा विभाजन के प्रस्ताव के पारित होने को राष्ट्रवाद का संप्रदायवाद के पक्ष में समर्पण, ये किसने कहा था? ये कहा था डॉक्टर किचलू ने। वर्ष 1947 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दिल्ली अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो जे बी कृपलानी ने की थी। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी 14 से 15 जून 1947 को संपन्न हुई बैठक में भारत विभाजन के पक्ष विपक्ष में विपक्ष में मतदान किसने किया था? तो खान अब्दा, खान अब्दुल गफ्फार जी ने जो है इसके विपक्ष में मतदान किया था। चौदह पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस की मध्य रात्रि को अंतरिम सरकार संसद के रूप में सत्ता ग्रहण की थी। तो किसने सत्ता ग्रहण की? जो संविधान की सभा बनी थी संविधान बनाने को लेकर, उसी ने सत्ता ग्रहण की थी। चौदह से पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस की मध्य रात्रि केंद्रीय असेंबली में इकबाल का गीत जो है हिंदुस्तान हमारा, तो हिंदुस्तान हमारा गीत किसका? इकबाल का है। तथा जनगण मन गाया था, तो ये किसने गाया था? एम एस सुब्बा लक्ष्मी जी ने गाया था इसको। पहले अवसर पर भारत के प्रधानमंत्री की नियुक्ति की थी किसने? गवर्नर जनरल ने। तो प्रथम प्रधानमंत्री की जो जवाहरलाल नेहरू हुए थे उनकी नियुक्ति किसने की थी? तो ये गवर्नर जनरल ने की थी। स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन बने थे? लॉर्ड माउंटबेटन जो है स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल बन गए थे। स्वतंत्र भारत का अंतिम गवर्नर जनरल तो ये थे सी राजगोपालाचारी जी। स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? तो ये भी थे सी राजगोपालाचारी। भारत के प्रथम और अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल तो ये थे सी राजगोपालाचारी। मतलब कि ये पहले और लास्ट भी थे क्योंकि इनके बाद में ये पद खत्म कर दिया गया था। भारत का अंतिम वायसराय कौन था? लॉर्ड माउंटबेटन। और स्वतंत्र भारत के प्रथम विधि मंत्री कौन बने थे? तो ये बने थे भीमराव अंबेडकर जी, इनको विधि मंत्री बनाया गया था। बिल्कुल प्रारंभ से भारत के राष्ट्रपति पद के आसीन व्यक्तियों का सही क्रम, तो क्रम पूछा गया था आपसे। तो पहले बने थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी, उसके बाद में बने थे सर्वपल्ली राधाकृष्णन, और तीसरे नंबर पर जाकिर हुसैन, और चौथे नंबर पर बने थे B V Giri ji. Lord Mountbatten की अध्यक्षता में बनी विभाजन परिषद में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रतिनिधित्व किया था, तो किसके द्वारा किया गया था? ये जवाहरलाल नेहरू और सरदार पटेल जी के द्वारा किया गया था। भारत के विभाजन के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो जो भारत का विभाजन हुआ उस समय अध्यक्ष थे जे बी कृपलानी जी, जिन्होंने दिल्ली के अधिवेशन में जो लास्ट में हुआ था उसकी अध्यक्षता की थी। माउंटबेटन योजना जून उन्नीस सौ सैंतालीस में ने जो है लोक निर्णयार्थ संस्तुति की थी। किसकी की थी? तो सिंध, बलूचिस्तान, उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत की की थी। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को राजेंद्र प्रसाद, जवाहरलाल नेहरू, जे बी कृपलानी तथा सरदार पटेल में से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष था। तो कौन था? जब वो काफ़ी बार हम लोग देख चुके हैं, अभी ऊपर काफ़ी रिपीटेड क्वेश्चन है, जे बी कृपलानी थे। वही यहाँ पर है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 1946 में मेरठ में आयोजित अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? जे बी कृपलानी जी ने की थी। अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्रता दिवस के समारोह में कहीं भी सम्मिलित नहीं हुए थे, तो गांधी जी जो थे कहीं पर भी सम्मिलित नहीं हुए थे। संविधान को जो है 26 जनवरी के दिन लागू करने का जो निर्णय है क्यों लिया गया था? चलो इस पे हम लोग देख लेते हैं कि कांग्रेस ने इस तिथि को 1930 में जो है स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया मनाया था। भारतीय राष्ट्रवाद जो है ब्रिटिश राज का शिशु था, तो ये स्टेटमेंट किसका था? ये आर कॉपलैंड का था।
ब्रिटिश शासन के सबसे अधिक महत्वपूर्ण उपलब्धि जो थी वो भारत का एकीकरण थी। तो ये किसने कहा है? के एम पणिक्कर ने कहा है कि जो ब्रिटिश शासन की सबसे महत्वपूर्ण अगर उपलब्धियों में देखा जाए तो उन्होंने भारत का कहीं ना कहीं एकीकरण कर दिया था। भारतीय स्वतंत्रता के समय ब्रिटेन के राजा कौन थे? तो जॉर्ज षष्ठम जो थे स्वतंत्रता के समय राजा थे। अब भारत का हम लोग संवैधानिक विकास देख लेते हैं, जो भी एक्ट जो भी पारित हुए थे। चलिए एक एक करके अब हम लोग देखेंगे। पहले बात करते हैं कि रेगुलेटिंग एक्ट पारित किया गया था, तो कब पारित किया गया? 1773 में। प्रथम गवर्नर जनरल, प्रथम जन गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल कौन थे? गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल का जो पद था उसको कब जो है बनाया गया था? तो रेगुलेटिंग एक्ट 1973 के अंतर्गत इसको बनाया गया था। रेगुलेटिंग एक्ट के प्रावधानों के अंतर्गत बिहार के लिए एक प्रांतीय सभा की स्थापना कब हुई थी? ये हुई थी 1774 में। भारत में सर्वप्रथम सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? तो ये रेगुलेटिंग एक्ट जो 1773 आया इसके अंतर्गत ही सत्रह सौ चौरासी में की गई थी। ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा स्थापित उच्चतम न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो ये थे एलिजा इम्पे। भारत के गवर्नर जनरल को एक्ट के द्वारा अपनी समिति के निर्णय को अस्वीकार करने का अधिकार मिल गया। तो ये अधिकार कब मिल गया था? सत्रह सौ छियासी के एक्ट के द्वारा। अधिनियम जिसके तहत लॉर्ड कॉर्नवालिस को अपनी काउंसिल के फैसलों को रद्द करने का अधिकार मिल गया। तो सत्रह सौ छियासी में कौन था? लॉर्ड कॉर्नवालिस। तो इस तरीके से देखिए आप डेट के हिसाब से आपको ये भी अंदाज़ा लग जाएगा कि कौन सा गवर्नर जनरल कब आया था और कौन सा गवर्नर जनरल किस, किसके समय में कौन सा एक्ट पारित हुआ। तो ये भी जानकारी आपको यहाँ से मिल जाएगी। सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में एक विनियम द्वारा जिला कलेक्टर को उसकी न्यायिक शक्तियों से वंचित कर दिया गया और उसको केवल क्या संग्राहक अभिकर्ता, संग्राहक अभिकर्ता का यानी कि राजस्व वसूली का ही सिर्फ उसको कार्य दे दिया गया। उससे समझ सकते हैं कि जुडिशरी जो उसकी पावर थी उसको जो है छीन लिया गया, तो अभिकर्ता बना दिया गया। ऐसे विनियमन का कारण क्या था? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस जो था वो जिला कलेक्टर में इतनी संकेतित, इतनी संकेंद्रित, इतनी विस्तृत शक्ति से सतर्क हो गया था। वो चाहता था कि जो है एक ही वो, और वो महसूस करता था कि एक व्यक्ति में इतनी परम शक्ति होना जो है अवांछनीय है। वो जो डीएम जिसको बोलते हैं, तो डीएम के पा, पास में वो इतनी पावर नहीं चाहता था। भारतीय व्यापार में ईस्ट इंडिया कंपनी का एकाधिकार कब समाप्त तो हो गया था? तो 1813 में जो है एकाधिकार इनका समाप्त हो गया था ईस्ट इंडिया कंपनी का। वह अधिनियम जिसके द्वारा ब्रिटिश संसद ने चाय और चीन के साथ व्यापार को छोड़कर ईस्ट इंडिया कंपनी के भारत के साथ व्यापारिक एकाधिकार को समाप्त कर दिया। तो चाय और चीन के साथ में जो है व्यापार को छोड़कर बाकी सभी एकाधिकार समाप्त कर दिए गए थे। कब? 1813 के चार्टर अधिनियम के तहत। चार्टर अधिनियम 1813 भारत के लिए महत्वपूर्ण समझे जाने का एक कारण क्यों है? क्योंकि इससे क्या हुआ था कि भारतीयों की शिक्षा के लिए वित्तीय प्रबंध का प्रावधान किया गया था। कितना? 1 लाख रुपए प्रति वर्ष जो है इसमें प्रावधान किया गया था।
आगे देखते हैं कि चार्टर एक्ट 1833 1833 में ईस्ट इंडिया कंपनी की व्यापारिक गतिविधियों का समापन, तो जो जितना भी एकाधिकार था वो सारा का सारा समाप्त कर दिया गया था। कब? 1833 में। काउंसिल में परम सत्ताधारी के पदनाम को भारत के गवर्नर जनरल, तो जो अब जो गवर्नर था उसको क्या बोला जाने लगा, भारत का गवर्नर जनरल, उसका नाम चेंज करके कर दिया गया था। काउंसिल में गवर्नर जनरल को विधिकर्ता की सभी शक्तियाँ प्रदान की गईं तथा गवर्नर जनरल की काउंसिल में विधि सदस्य के रूप में एक भारतीय की नियुक्ति में से एक प्रावधानों में से एक नहीं था। तो देखिए इसमें इंफॉर्मेशन दी गई थी, आपसे पूछा गया था इनमें से कौन सी जो इन्फॉर्मेशन है वो इसमें 1833 में नहीं थी। तो गवर्नर जनरल की काउंसिल में विधि सदस्य के रूप में एक भारतीय की नियुक्ति जो है इसमें नहीं थी, क्योंकि वो पहला विधि जो है कौन बना था, मैकाले बना था, तो इसमें प्रथम भारतीय नहीं और भारतीय की नियुक्ति को लेकर इसमें कोई भी चर्चा नहीं थी। लोक सेवाओं की परीक्षा इंग्लैंड तथा भारत में एक साथ करवाने की संस्तुति की गई थी। तो जो मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट आई थी उसके तहत ये कहा गया था कि जो परीक्षा है तो उसको भारत और इंग्लैंड दोनों में एक साथ किया जाए। नागरिक सेवाओं के लिए प्रतियोगी परीक्षा प्रणाली को सिद्धांतता स्वीकार किया गया था। तो कब स्वीकार किया गया था? अठारह सौ तिरपन ईस्वी में। पहली बार भारत में एक क्रियाशील विधान परिषद, एक क्रियाशील विधान परिषद का सृजन कब किया गया था? चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन के द्वारा जो है एक क्रियाशील विधान परिषद का सृजन किया गया था। ब्रिटिश सरकार अंतिम रूप से भारत एवं इंग्लैंड में एक ही समय एक ही समय साथ साथ इंडियन सिविल सर्विसेज आईसीएस जिसको बोला जाता था कि परीक्षा आयोजित करने हेतु सहमत हुई थी। तो कब? 1922 से ये सहमत हो गई थी। मैचिंग का क्वेश्चन है, चलिए हम लोग देख लेते हैं कि नियंत्रण परिषद की स्थापना कब हुई थी। तो पिट्स का अधिनियम आया था सत्रह सौ चौरासी में, तब हुई थी। सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना सत्रह सौ तिहत्तर अधिनियम के अंतर्गत सत्रह सौ चौरासी में हुई थी। ईसाई मिशनरियों को भारत में आने की अनुमति या कार्य करने की अनुमति कब मिली थी? अठारह चार्टर अधिनियम अठारह सौ तेरह के अंतर्गत। गवर्नर जनरल की परिषद में कानूनी सदस्य की नियुक्ति जो है चार्टर अधिनियम अठारह सौ तैंतीस के अंतर्गत की गई थी। नेक्स्ट मैचिंग मैचिंग का क्वेश्चन देखते हैं कि भारत की उपनिवेशी और सरकार के अधिनियम प्रावधान। चार्टर एक्ट 1813 में क्या था कि भारत में कंपनी का व्यापार एकाधिकार समाप्त कर दिया गया था और लेकिन यहाँ पर चाय और चीन का जो है व्यापार बना रहा था। रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर में क्या था कि कंपनी के निदेशकों को कंपनी के प्रबंध से संबंधित जो है सभी पत्राचार यानी कि सभी जानकारी या दस्तावेज ब्रिटिश सरकार को प्रस्तुत करने को कहा गया था। तो कहीं ना रेगुलेटिंग एक्ट का मतलब ही यही था कि जो कंपनी है उस पर कहीं ना कहीं रेगुलेटे रेगुलेशन जो है रूल्स एंड रेगुलेशन उसको फॉलो करने चाहिए। तो अब कैसे कंपनी पे रेगुलेशन किया जाएगा उसकी सारी जानकारियाँ जो है दस्तावेज जो क्या करती है, तो ये सभी चीज़ें जो है इंग्लैंड की सरकार को मालूम होनी चाहिए, इसीलिए इसको रेगुलेटिंग एक्ट बोला जाता था। एक्ट ऑफ अठारह सौ अट्ठावन में क्या हुआ था कि शासन का अधिकार ईस्ट इंडिया कंपनी से ब्रिटिश ताज को हस्तांतरित कर दिया गया था।
तो ये हुआ था अठारह सौ अट्ठावन में। पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी में देख लेते हैं क्या हुआ कि भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के कार्यों को जो है पूरी तरी, पूरी तरह से विनियमित यानी कि रेगुलेटिंग, रेगुलेशन जो है करने के लिए ब्रिटेन में एक बोर्ड ऑफ कंट्रोल स्थापित। देखिए बोर्ड ऑफ सत्रह सौ चौरासी में क्या हुआ था, एक बोर्ड ऑफ कंट्रोल स्थापित हुआ था। किस लिए हुआ था? क्योंकि जो कंपनी के जो कंपनी, कंपनी का जो रेगुलेशन है उसको रूल एंड रेगुलेशन उसको फॉलो करने के लिए यहाँ पर, या फिर उसकी जांच करने, निरीक्षण या फिर मूल्यांकन, तो ये सब जानकारियों के लिए एक बोर्ड ऑफ कंट्रोल कहाँ पर स्थापित हुआ था? इंग्लैंड में। बोर्ड ऑफ कंट्रोल की स्थापना जिस अधिनियम के अंतर्गत सत्रह सौ चौरासी देख चुके हैं हम लोग। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने चाय के व्यापारिक एकाधिकार को कब खो दिया? तो चाय और चीन का व्यापार भी जो है खो दिया था एकाधिकार अठारह सौ तैंतीस के चार्टर एक्ट के द्वारा। भारत का शासन ईस्ट इंडिया कंपनी से क्राउन को स्थानांतरित किया गया था कब? अठारह सौ अट्ठावन के अधिनियम के द्वारा। इंफॉर्मेशन दी गई कि governor government act government of India act अठारह सौ अट्ठावन के अंतर्गत ब्रिटिश संसद ने जो है ईस्ट इंडिया कंपनी को पूर्णतः समाप्त कर दिया और भारत में जो है सीधा शासन करने का उत्तरदायित्व भी ग्रहण कर लिया था। भारत के गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान की गई, तो कब की गई थी? इंडियन काउंसिल एक्ट अठारह सौ इकसठ के अधिनियम के द्वारा। अधिनियम जिसमें सामूहिक कार्यचालन के स्थान पर विभाग या विभागीय पद्धति के द्वारा वायसराय की कार्यकारी परिषद पर उनके प्राधिकार को और बल प्रदान किया गया, तो ये कब किया गया था? इंडियन काउंसिल एक्ट अठारह सौ इकसठ के द्वारा। भारतीय विधान परिषद को बजट पर बहस, जो भारत की विधान परिषद थी उसको बजट पर बहस करने की शक्ति कब प्राप्त हुई? तो भारतीय परिषद अधिनियम जो अठारह सौ बानवे आया था उसके अंतर्गत ये शक्ति प्राप्त हुई थी। अंग्रेजों ने भारत में सर्वप्रथम परोक्ष परोक्ष निर्वाचन प्रणाली की शुरुआत की थी, तो कब की थी? अठारह सौ बानवे में। भारत में मीडिया को नियंत्रित करने के एक्ट कब कब लाए गए? तो जो 1835 का, अठारह सौ सड़सठ, अठहत्तर और 1908 का जो एक्ट आया था तो उसके दौरान उसके माध्यम से जो है मीडिया को नियंत्रित करने का प्रयास किया गया था। बॉम्बे, मद्रास, कलकत्ता में उच्च न्यायालयों की स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ इकसठ में जो है यहाँ पर हाई कोर्टों की स्थापना हुई थी। अठारह सौ इकसठ का इंडियन काउंसिल एक्ट और अठारह सौ बानवे का इंडियन काउंसिल एक्ट, 1909 का इंडियन काउंसिल एक्ट तथा 1919 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट में से भारत में ब्रिटेन के सभी संवैधानिक प्रयोगों में सबसे कम समय, देखिए ये आपको दिए गए जो अधिनियम है ये आपको दिए अधिनियम और जो एक्ट दिए हैं, तो पता, तो इसमें ड्यूरेशन पूछा गया था कि जो सबसे कम समय तक कौन सा चला था, 1919 का इंडियन काउंसिल एक्ट जो है सबसे कम अवधि तक इसने कार्य किया था। ब्रिटिश भारत में सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की व्यवस्था जिस अधिनियम के द्वारा की गई थी तो वो कौन था? मार्ले मिंटो सुधार 1909 में आया था, तो इसके द्वारा सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की व्यवस्था की गई थी। 20 अगस्त 1917 के सुधारों की घोषणा को जाना जाता है, तो ये जो घोषणा हुई थी किसके द्वारा? मांटेगू घोषणा के नाम से इसको जाना जाता है।
मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट देख लेते हैं तो भारत सरकार अधिनियम 1919 का आधार बनी थी। तो मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड जो रिपोर्ट थी उसके आधार पर ही जो है 1919 का अधिनियम आया था। द्वैत शासन का जनक किसको माना जाता है? तो सर लियोनिस, लियोनिल कार्टिस जो है इनको द्वैत शासन का जनक माना जाता है। 1919 में जब मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम पास हुआ था तब इंग्लैंड का प्रधानमंत्री था, तो कौन था? लॉयड जॉर्ज थे जब 1919 का अधिनियम पारित हुआ था। प्रांतों में द्वैत शासन प्रणाली यानी कि डायआर्की जिसको बोला जाता है अधिनियम के अंतर्गत लागू की गई थी। तो ये जो है 1919 के अधिनियम के अंतर्गत लागू की गई थी। भारतीय इतिहास के संदर्भ में द्वैत शासन जिसको डायआर्की बोलते हैं सिद्धांत निर्विष्ट करता है। तो इसमें क्या होता है कि जो प्रांत होते हैं प्रांतों में प्रत्यायोजित विषयों का दो संवर्ग, दो प्रवर्गों में विभाजन होना, वही जो हम लोग आजकल सूचियाँ नहीं देखते हैं कि संघ सूची और राज्य सूची और समवर्ती सूची, इस टाइप की सूची टाइप की बना दी गई थी कि इस पर कार्य विधायिका करेगी और इस ये जो मुद्दे हैं बांट दिए गए थे गवर्नर और प्रांत की विधायिका के बीच में। मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड प्रस्ताव संबंधित था किससे? संवैधानिक सुधारों से। भारत सरकार अधिनियम 1919 ने स्पष्ट रूप से परिभाषित किया था। क्या परिभाषित क्या किया था? केंद्रीय और प्रांतीय सरकारों की अधिकारता को इसने जो है वही जो विषय इसने बना दिया था कि इन पर केंद्र की सरकार कानून बनाई, इन पर प्रांत की सरकार। तो द्वैत शासन प्रणाली को लागू करने वाला एक्ट कब आया था? 1919 में आया था। भारत सरकार अधिनियम के बारे देखिए ये इन्फॉर्मेशन दी गई, देखते हैं क्या है कि इस अधिनियम में केंद्रीय एवं प्रांतीय विषयों को अलग कर दिया गया तथा भारत सरकार अधिनियम 1919, 1921 में लागू हुआ था तथा जो है मॉन्टेग्यू भारत के राज्य सचिव एवं लॉर्ड चेम्सफोर्ड जो थे भारत के वायसराय थे। आगे बढ़ते हैं कि कथन दिया हुआ है कि भारत सरकार अधिनियम 1919 के प्रवर्तन के साथ ही शासन का ढांचा और उसकी विशेषताएँ जो है एकात्मक एवं एकात्मक और केंद्रीय रह, केंद्रीय ही रही थी। नहीं तो ये तो गलत है क्योंकि जब विषय बढ़ गए तो कहीं ना कहीं जो है विकेंद्रीकरण की ओर ये दर्शाता है, जिससे कि अभी क्या था कि गवर्नर जनरल के पास में ही शक्तियाँ थी। अब जब प्रांतों को भी, विधायिका को भी कुछ शक्तियाँ मिल गई, हालाँकि वो इतने महत्वपूर्ण मुद्दे नहीं थे, लेकिन कहीं ना कहीं उनको जब कार्य करने के लिए विषय दिए गए तो कहीं ना कहीं ये शासन की विकेंद्रीकरण को दर्शाता है। तो इसलिए ये हमारा जो कथन है वो गलत हो जाएगा। आ, कारण देखते हैं कि सत्ता का एक बड़ा भाग जो है प्रांतों को प्रत्यायोजित किया गया था, तो इसी वजह से तो ये गलत हो गया, तो हमारा ए सही हो जाएगा और आर जो है गलत हो जाएगा। अगला देखते हैं कि कथन दिया है कि द्विशासन का अर्थ प्रशासन के विषयों को दो वर्गों में बांटना था, बिल्कुल ठीक है। और इसका कारण क्या था कि प्रांतों में उत्तरदायी शासन के बोध का प्रबंधन कराने के प्रयत्न था, तो दोनों ही चीज़ें सही हैं और इसकी रीजनल व्याख्या भी हो रही है। भारतीय उच्चायुक्त के पद का सृजन हुआ था, तो कब हुआ था? भारत सरकार अधिनियम 1935 के अंतर्गत हुआ था। भारत सरकार अधिनियम 1935 के मुख्य तत्वों में क्या सम्मिलित था? तो इसके मुख्य तत्वों में था एक संघ का प्रावधान किया गया था और प्रांतों को स्वायत्तता देना इसका मुख्य जो है तत्वों में से माना जाता है कि भारत सरकार अधिनियम 1935 आधारित था किस पर? साइमन कमीशन जो आया था 1928 में, तो उसके आधार पर ही भारत सरकार अधिनियम 1935 बना था। 1935 भारत सरकार अधिनियम की विशेषताएं थी तो गवर्नरी प्रांतों में द्वैत शासन की समाप्ति जो है इसने कर दी थी और गवर्नरों को विधायी क्रियाओं में निषेधाधिकार यानी कि वीटो की शक्ति तथा स्वयं द्वारा विधि बनाना भी इसमें शामिल था। भारत सरकार अधिनियम 1935 ने समाप्त की तो प्रांतों में जो द्वैत शासन व्यवस्था थी इसको समाप्त कर दिया गया था। कब? 1935 के अधिनियम के अंतर्गत। गवर्नमेंट एक्ट ऑफ 1935 में क्या हुआ था कि प्रांतीय स्वशासन का उपबंध किया गया था। एक संघीय न्यायालय यानी कि फेडरल कोर्ट की स्थापना का उपबंध था इसमें और केंद्र में अखिल भारतीय संघ का उपबंध भी इसमें था। देखिए इसमें जो भी इंफॉर्मेशन दी गई है 1935 में एक एक करके आप जो है, मैं तो पढ़ाई दे रहा हूँ, दोबारा वीडियो देखेंगे तो आपको रिवीजन हो जाएगा। थोड़ा सा ध्यान में आप लोग वीडियो को पॉज करके आप थोड़ा सा इसको ध्यान से पढ़ लेंगे तो आपको जो है एग्जाम में ज़्यादा हेल्प मिलेगी। 1935 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट महत्वपूर्ण है किस लिए? यह भारतीय संविधान का प्रमुख स्रोत भी इसको माना जाता है, तो इसलिए भी ये बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। 1935 के भारत सरकार अधिनियम की केंद्र में साथ ही साथ राज्यों में द्वैत शासन जो है द्विसदनीय विधानमंडल, प्रांतीय स्वायत्तता, एक अखिल भारतीय संघों में से एक वैशिष्ट्य युक्ति नहीं। तो इसमें पूछा गया था कि इनमें से कौन सी विशेषता इसकी नहीं थी, तो केंद्र में साथ ही साथ राज्यों में द्वैत शासन जो है इसकी एक विशेषता नहीं थी, वैशिष्ट्य युक्ति नहीं थी। आगे बढ़ते हैं कि 1935 के भारत भारत अधिनियम के द्वारा प्रस्तावित फेडरल यूनियन में जो है राजसी प्रांतों को शामिल करने के पीछे अंग्रेजों की जो असली मंशा थी वो क्या थी? असली मंशा थी कि जो राष्ट्रवादी नेताओं के साम्राज्यवाद विरोधी सिद्धांतों को व्यर्थ करने के लिए राजाओं का उनका इस्तेमाल करना या फिर उनकी सहमति लेना, तो ये सब बातें इसमें थी। 1935 के अधिनियम के बारे में कहा था कि एक कार जिसमें ब्रेक तो है पर इंजन नहीं, तो ये किसने कहा था? ये कहा था जवाहरलाल नेहरू ने। किसके बारे में? 1935 के अधिनियम के बारे में। वह अधिनियम जिसके द्वारा संवैधानिक निरंकुशता का सिद्धांत प्रस्तुत किया गया, तो भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा संवैधानिक निरंकुशता का सिद्धांत प्रस्तुत किया गया था। भारतीय संविधान, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपने अधिवेशन में भारत सरकार अधिनियम 1935 को अस्वीकार किया था। तो जो उनका लखनऊ में अधिवेशन हुआ था 1936 में, तो वहाँ पर इन्होंने अस्वीकार कर दिया था। अच्छा, मैंने आपको पढ़ाया, कोई बता सकता है कमेंट करके बताना कि लखनऊ अधिवेशन जो 1936 में हुआ था उसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो अगर किसी को याद है तो कमेंट करके बता सकता है। केंद्रीय विधानसभा में वे निर्वाचन वे निर्वाचन जो भारत शासन अधिनियम 1919 के तहत हुए थे 1923, 1926, 1932, 1930 या फिर 1934 तथा 1945 में। एक नोट दे रखा है कि वर्ष उन्नीस में हुआ प्रांतीय विधानसभा चुनाव भारत शासन अधिनियम जो है 1935 के तहत हुआ। जो चुनाव हुआ था उन्नीस सौ सैंतीस में तो किस अधिनियम के अंतर्गत हुआ था ये आपसे पूछा जा सकता है। तो कब हुआ था? 1935 के अधिनियम के अंतर्गत। भारत शासन अधिनियम जो 1935 को जो है गुलामी का अधिकार पत्र किसने कहा था? तो जवाहरलाल नेहरू ने इसको बोला था कि यह एक गुलामी का अधिकार पत्र है। भारत सरकार अधिनियम 1935 में अंतर्विष्ट अनुदेश प्रपत्र, इसको इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शंस जो है वर्ष 1950 में भारत के संविधान में समाविष्ट किया गया। तो वही पूछा गया था तो ये क्या चीज़ है, तो इसको आप राज्य के नीति निर्देशक तत्व के रूप में ले सकते हैं, तो उससे ये सिमिलर था। यह कहा कि मुझे, देखिए ये किसने कहा था कि मुझे आ, मुझे इस आरोप से कोई क्षमा नहीं मांगनी कि संविधान के प्रारूप में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के एक बड़े भाग को पुनः उत्पादित कर दिया। देखिए जब संविधान बना संविधान बना था तो उसमें प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी। तो आरोप कहीं ना कहीं संविधान निर्माताओं पे लगता है कि ये जो है 1935 के कार्बन कॉपी इसको बोला जाता है। तो अंबेडकर ने अपना स्टेटमेंट दे दिया था कि मुझे इस बात से कोई, इस बात को लेकर कोई भी क्षमा नहीं मांगनी है कि मैंने इसको, मैंने क्या मतलब कि संविधान सभा ने जो है इसको, इससे कुछ लिया है या इसकी कार्बन कॉपी या इसके एक बड़े भाग को जो है इसमें रख दिया है संविधान में। तो उसके लिए ये स्टेटमेंट कहा था अंबेडकर जी ने। ये अब हम लोग मैचिंग का क्वेश्चन देख लें। द रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के द्वारा सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हुई थी। भारत शासन अधिनियम 1909 में जो है सांप्रदायिक निर्वाचन मंडल का प्रारंभ हो गया था। 1919 से द्वैत शासन प्रारंभ हो गया था। 1935 में प्रदेशों की स्वायत्तता के लिए प्रावधान था। तो आगे बढ़ते हैं कि भारतीय शासन अधिनियम 1935 के द्वारा स्थापित संघ में अवशिष्ट शक्तियां किसको दी? तो अवशिष्ट शक्तियां मिली थी गवर्नर जनरल को। भारत परिषद यानी कि इंडियन काउंसिल को समाप्त कर दिया गया था। तो कब? भारत शासन अधिनियम 1935 के द्वारा भारत परिषद को समाप्त कर दिया गया। देखिए अब हमारा लास्ट जो टॉपिक है मिसलेनियस का आधुनिक भारत, तो इसको हम लोग जो है अगले वीडियो या कल मैं इसको आपको, देखिए ये थोड़ा सा बड़ा जो है तो इसको, इसको जो है मैं 2 से 3 पार्ट में लगेगा, क्योंकि जो इतिहास के वो क्वेश्चन जो किसी भी टॉपिक में नहीं आए तो उनको हम लोग मिसलेनियस में डाल देते हैं। तो इनके जो क्वेश्चन होंगे देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे जो भी पूछे गए हैं अभी तक, तो इनको बोले जाते हैं मिसलेनियस क्वेश्चन। तो अगले वीडियो में हम लोग इसको कवर करेंगे। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ एक और बात, अगर कोई वीडियो पहली बार देख रहा है, हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।